जय माता दी दोस्तों, आप सभी का मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपके साथ माता महालक्ष्मी की गुरुवार व्रत की संपूर्ण पूजा विधि शेयर करने जा रही हूँ, जो कि अगहन मास में आते हैं, मार्गशीर्ष महीने भी इसको कहा जाता है। तो मार्गशीर्ष महीने में अगहन मास में गुरुवार के व्रत कैसे रखे जाते हैं, कितनी बार पूजा की जाती है, संपूर्ण पूजा विधि और संपूर्ण जानकारी इस वीडियो में आपको मिल जाएगी। तो पूरा वीडियो अंत तक ज़रूर देखिएगा। तो देखिए, सबसे पहले तो गुरुवार के दिन सुबह जल्दी उठकर, हो सके तो चार से पाँच बजे के बीच में उठकर आपको द्वार की पूजा करना है। दहलीज कैसे पूजना है और माता के चरण कैसे बनाना है, वो वीडियो आपको सेपरेट मेरे चैनल पर मिल जाएगा। आप सर्च कर लीजिएगा, आपको आसानी से मिल जाएगा। और माता को कैसे सजाया जाता है वो भी वीडियो मैंने सेपरेट डाल दी थी, तो आप देख लीजिएगा। तो देखिए, इस तरीके से चावल के आटे से हमें यहाँ माता महालक्ष्मी के चरण बनाने होते हैं और उनका पूजन हमें चार पहर करना होता है, चार बार हमें ये पूजा करनी होती है। और साथ ही में माता महालक्ष्मी कलश रूपी जो हम स्थापित करते हैं उनकी पूजन भी हमें करनी चाहिए। तो देखिए, सबसे पहले आप दिखा देती हूँ मैं कि द्वार पर दो दीपक आपको सबसे पहले रखना है, घी के दीपक आपको रखना है और मिट्टी के दीपक रखना है। ध्यान रखिएगा, पहले से तैयारी करके रख लीजिएगा। और घर में अंदर आते हुए माता की ये चरण आपको घर के मंदिर तक बनाना है, घर के द्वार से लेकर मंदिर तक बनाना है। फिर आपको जहाँ ये पूजा करना है वहाँ अच्छी तरीके से सफाई कर लें। आप ये सफाई एक दिन पहले ही कर सकते हैं, गुरुवार के दिन ज़्यादा सफाई नहीं की जाती है क्योंकि। फिर इसका आपको जो कलश हमें सजाना है आपको दिख ही रहा होगा। यहाँ एक मैंने जो कलश लिया है, यहाँ पर मैंने एक बड़ा पीतल का कलश लिया है, उसके ऊपर एक नारियल रखा है, उसके ऊपर माता का जो मुखौटा आता है उसको लगाकर और माता का यहाँ पर श्रृंगार किया है। इसको श्रृंगार कैसे मैंने किया है उसका आप वीडियो ज़रूर देख लीजिएगा, इससे कि आपको आइडिया हो जाएगा। अगर आपके पास ये जो मुखौटा नहीं हो तो कोई बात नहीं, जो नारियल होता है, जो हमारा पानी वाला नारियल होता है, उसी नारियल पर थोड़ा सा हल्दी लपेट कर आप उसकी भी पूजा कर सकते हैं। वही माता महालक्ष्मी का ही स्वरूप होता है। तो इस तरीके से माता महालक्ष्मी को हम सजा लेंगे। एक सुंदर सा वस्त्र बिछाकर आपको ये सजा लेना है। मंगलसूत्र जरूर पहनाना है माता महालक्ष्मी को, और कान के, मेहंदी, नाक का जो भी आपके पास अवेलेबल हो वो सभी चीज़ें आप पहना दें। उनको बहुत अच्छी तरीके से हमें सजाना है। इसके बाद आपको जहाँ पर व्यवस्था से आपको बैठाना है, जहाँ पर कोई ज़्यादा आए जाए ना, कोई टोके ना, ये जो पूजा होती है चुपचाप की जाती है, बहुत ज़्यादा किसी को बताया नहीं जाता है। माता महालक्ष्मी की पूजा हमेशा चुपचाप की जाती है, बहुत ज़्यादा ढिंढोरा पीट के नहीं की जाती है, ध्यान रखिएगा। क्योंकि हम जब भी लक्ष्मी जी रखते हैं, लक्ष्मी हम जहाँ भी रखते हैं वहाँ छुपा कर ही रखते हैं, इसलिए आपको ध्यान रखना है कि लक्ष्मी जी की पूजा का ज़्यादा आपको प्रचार प्रसार नहीं करना है। ये जो पूजा है इसमें आपको पायल बिछिया जरूर अर्पित करना है माता को। अगर आपकी जो माता है वो थोड़ी सी बड़ी है तो आप उनके पैरों में भी पहना सकते हैं। इस तरीके से आपको पैर श्रृंगार कर लेना है, फिर आपको ये पूजा शुरू करनी है। ये जो पूजा है आपको सुबह सुबह करनी है, सूर्योदय से पहले करना है, ध्यान रखिएगा। फिर आपको करना है दोपहर में बारह बजे, फिर शाम को प्रदोष काल में पाँच से छः बजे आप कर सकते हैं, और फिर आपको नौ दस बजे रात में करनी है।
टोटल आपको चार बार ये पूजा करनी है, चार बार अलग अलग भोग जरूर लगाइएगा और आरती कीजिएगा और चरण की पूजा भी जरूर कीजिएगा। देखिए, हर बार आपको नहाना ज़रूरी नहीं है हर पहर में, लेकिन आप ध्यान रखिएगा कि आप अगर कोई चीज़ ऐसी छुआ रहे हैं, जैसे कि बिस्तर पे छू रहे हैं या बिस्तर पे बैठ रहे हैं, तब आपको विशेषकर ध्यान रखना पड़ेगा कि आपको नहाना पड़ेगा। नहीं तो आप ध्यान रखिए कि आप ज़्यादा कोई चीज़ छुए ना, पुरानी और जो शुद्ध ना हो उस तरीके से। देखिए, अब यहाँ पर हमने जो आ, हमारे लक्ष्मी जी और गणेश जी हैं चांदी के, वो रख लिए हैं पटे पर। अगर आपके पास हो तो आप ज़रूर रखिए, अगर नहीं है तो कोई बात नहीं है, माता महालक्ष्मी का ही स्वरूप है ये, मेरे पास है इसलिए मैंने रख दिए हैं। तो माता महालक्ष्मी के स्वरूप हम बना रहे हैं क्योंकि एक तरीके से इस तरीके से आपको रखना है। एक लोटे में जल भर कर रख लेंगे हम। आप चाहें तो अलग से फिर से एक कलश बना सकते हैं, पर ये कलश ही है जिनकी हम पूजा कर रहे हैं। फिर आपको यहाँ पर व्यवस्था बनानी है अपनी पूजा की। तो मैं अपने घर के मंदिर पर ही पूजा कर रही हूँ। आप अलग से पटा बिछाकर चौक पूर लीजिए पहले, फिर पटा बिछाकर लाल वस्त्र बिछाकर आपको ये पूजा करनी है। अब देखिए, एक कटोरी में मैंने चावल भर लिए हैं, उसमें मैंने यहाँ पर दीपक जलाया है। दीपक जलाने के बाद ही हमारी जो पूजा है वो शुरू होगी। अब आपको पूजा करना है। अगर आप सुबह सुबह नहा रहे हैं तो ध्यान रखिएगा, शॉल और स्कार्फ वगैरह, स्वेटर वगैरह सबकी तैयारी पहले से कर लें, क्योंकि अब ठंड आ गई है। इस तरीके से आपको व्यवस्था बनानी है, इसलिए कि आप भी बीमार ना हो और आपकी पूजा भी बहुत अच्छी तरीके से सुचारू रूप से आप संपन्न करा सकें। अब देखिए, मैंने एक तरफ यहाँ पर प्लेट में लाल कपड़े में रख दिया है सामान। सामान अभी मैं आपको बताऊंगी क्या क्या रखना है। सुहाग का सामान हमें माता को जरूर अर्पित करना है, क्योंकि तो सबसे प्रथम चंदन लगाएंगे, गणपति जी की पूजा सर्वप्रथम करेंगे। गणपति जी को चंदन रोली लगाएंगे, माता लक्ष्मी को लगाएंगे, दीपक को लगाएंगे, फिर अपनी माता लक्ष्मी की हम पूजा करेंगे। जो मैंने यहाँ छोटा सा कलश रखा है उसको भी हम पूज देंगे। और जो भी आपने यहाँ चांदी के सामान रखे हैं, जैसे कि चांदी के सिक्के रखे हों, कौड़ी, कमल गट्टे और गोमती चक्र, इन सब का भी पूजन आप जरूर कीजिएगा। ये सब चीज़ें जरूर रखना है पूजा में, ध्यान रखिएगा। लक्ष्मी माता की पूजा में ये सभी चीज़ों का विशेष महत्व होता है, विशेष इससे फल प्राप्त होता है। तो देखिए, सब जगह हम पूजन कर देंगे अच्छे तरीके से, बहुत ही आराम से और बहुत ही प्यार से ये पूजन कीजिए। ऐसा कहा जाता है कि अगहन के महीने में माता महालक्ष्मी विचरण करती हैं पृथ्वी पर, और सर्वप्रथम वो अगहन के महीने में गुरुवार के दिन ही पृथ्वी पर आई थी, इसीलिए ये महीना माता महालक्ष्मी के लिए समर्पित होता है। और जो भी इंसान, जो भी जातक, जो भी स्त्री या पुरुष इस दिन गुरुवार के दिन अगहन के महीनों में व्रत रखते हैं और माता महालक्ष्मी की ये पूजा सुबह सुबह करते हैं, अपने द्वार को सजाते हैं, संवारते हैं और दीपक लगाते हैं, उनके घर में माता महालक्ष्मी हमेशा के लिए वास करने लगती हैं और उनके घर में कभी कोई चीज़ की कमी नहीं होती है, धन धान भंडारे भरे रहते हैं। तो देखिए, सब जगह हम टीका लगा देंगे, चावल अक्षत चढ़ा देंगे। सुहाग का कम से कम पाँच या सात सामान आप जरूर अर्पित करें। मैंने यहाँ पर देखिए चूड़ी, महावर, मेहंदी, काजल, लिपस्टिक और बिंदी और नेल पेंट सब चीज़ें अर्पित कर दी हैं।
जो भी आपके पास हो आप पहले तैयारी कर लें, ये चीज़ें आपको ज़रूर अर्पित करना है। इसके बाद आपको जो सामान है, फल है, मिठाइयाँ हैं, वो सभी चीज़ें अर्पित करनी है। यहाँ पर आपको चार बार चार अलग अलग मिठाइयाँ लगाना है प्रसाद में, इस पर ध्यान रखिए। फल आप वही के वही रख सकते हैं या फिर आप वही रखे रहने दें उनके मंदिर में, लेकिन जो मिठाई होती है, मिठाई आपको चार बार अलग अलग लगाना है। आप घर पे भी बना सकते हैं, हलवा बना सकते हैं, आप खीर बना सकते हैं, आप अलग अलग मिठाइयाँ बना सकते हैं या आप बाजार से भी ला सकते हैं। अब देखिए मेरे पास एक यहाँ कांसे का बर्तन है। कांसे के बर्तन पूजा पाठ में बहुत शुभ होता है, तो उसमें मैंने लाई और बताशा भर लिए हैं, वो हम अर्पित कर देंगे। इसके बाद हम मिठाई अर्पित करेंगे। तो एक मैंने यहाँ प्लेट ले ली है, का जो हमारी पीतल वाली प्लेट होती है वो। पूजा में कभी भी हो सके तो स्टील के बर्तनों का कम से कम इस्तेमाल करिएगा। अगर वो स्टील के बर्तन नए हैं तो आप इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन हो सके तो धातु के बर्तन आप इस्तेमाल करें। तो मैंने यहाँ पर दो तरीके की मिठाई अर्पित कर दी है, गजक है यहाँ तिल की और यहाँ मिठाई है मेवे की। अब हम अपनी आरती करेंगे और जो भी हमने सामान चढ़ाया है वो आपको यहीं रखा रहने देना है। चार पहर की पूजा जो होगी, बस आपको मिठाई हटा हटा लेना है, बाकी जो हमने चढ़ाया है, अर्पित किया है माता को, वो आपका वहीं पर रखा रहने देना है, हटाना नहीं है उसको। इसके बाद आप पुष्प अर्पित करें। पुष्प हो सके तो लाल जो है वो माता को अर्पित करें, उनको बहुत प्रिय होते हैं लाल और गुलाबी रंग। तो मैं यहाँ गुलाब के फूल जो हैं वो अर्पित कर रही हूँ और जो भगवान गणेश हैं उनको मैं यहाँ पीला पुष्प अर्पित कर रही हूँ और जनेऊ जो है वो अर्पित कर रही हूँ। आप यहाँ कलावा भी अर्पित कर सकते हैं वस्त्र रूपी। इसके सामने दीपक को भी जो पुष्प हैं वो अर्पित कर दिए हैं। ये जो जगह है और जो आपका घर है वो उस दिन बहुत ही सुंदर होना चाहिए, ध्यान रखिएगा। बस आपको ये बात का ध्यान रखना है कि सुबह सुबह आपको बहुत ज़्यादा सफाई नहीं करनी है, आपको बुधवार के दिन ही सफाई पूरी कर लेनी है घर की और अपने मंदिर की। आप चाहें अगर सुबह सुबह आप उठने की व्यवस्था आपकी देर से बन पा रही है या फिर आपको जल्दी पूजा करने का शौक़ है तो आप एक दिन पहले भी मंदिर में और अपने घर में रात में ही बुधवार को झाड़ू पोछा लगा लें, व्यवस्था पूरी सुंदर तरीके से बना लें और सुबह सुबह उठ के आप बस थोड़ा सा एक पोछा मारे, गंगा जल से छिड़के पानी, अपने ऊपर भी गंगा जल छिड़के और फिर आप आप नहाकर पूजा कर सकते हैं। इसलिए आपको बहुत आसानी होगी ये पूजा करने में। सुबह सुबह आपको बहुत ज़्यादा काम नहीं होंगे, सिर्फ आपका पूजा का काम होगा। अब देखिए यहाँ पर मैंने साड़ी अर्पित की है। आप साड़ी गुरुवार के किसी भी एक व्रत में, ज़रूरी नहीं है कि हर गुरुवार को आप साड़ी अर्पित करें, आप गुरुवार के बस किसी भी एक गुरुवार को, अगहन के किसी भी एक गुरुवार को आप साड़ी और ब्लाउज और सुहाग का सामान अर्पित करें। फिर बाद में आप किसी भी इसको सुहागन स्त्री को या मानधन को आप दान में दे सकते हैं।
ये जो सुहाग का सामान आपने अर्पित किया, इसमें से कुछ सामान आप खुद रख लीजिएगा और कुछ आपको दान कर देना। अब इत्र लगा देंगे, धूप दीप दिखा देंगे। माता के लिए सिंदूर दानी हम ज़रूर हमेशा पूजा में ज़रूर रखिएगा। जब भी हम माता रानी की कोई पूजा करते हैं उसमें सिंदूर दानी ज़रूर रखना चाहिए। आप सुहागन स्त्रियां हैं तो आपको लास्ट में पूजा के सबसे आखिरी में आपको सुहाग भी ज़रूर लेना चाहिए। इस तरीके से हमें पूजा करना है। अब दोनों हाथों से हम माता महालक्ष्मी की आरती गाएंगे। पहले गणपति जी की आरती गाएंगे और फिर माता महालक्ष्मी की आरती गाएंगे। बहुत ही प्यार से, बहुत ही शांति से आपको ये काम करना है, बहुत ज़्यादा शोर नहीं करना है। इसके बाद आपको आरती करने के बाद आपको प्रार्थना करना है कि हे माता, अगर हमसे कोई भी भूल हो गई हो उसे क्षमा कीजिए, अगर हमसे कोई गलती हो गई तो उसे क्षमा कीजिए और हमारी जो पूजा है उसको स्वीकार कीजिए, उसको सफल बनाइए। अगर हमसे कोई भूल हो गई हो, त्रुटि हो गई हो, उसे आप, आप नज़रअंदाज कर दीजिए अपना बच्चा समझ के, और हमने आपकी जो पूजा की है उसको स्वीकार कीजिए। आपने दीपक की आरती, दीपक से आरती उतार ली है। अब थोड़ा सा जल हाथों में लेकर हम वार देंगे। आप यहाँ पर जो है आचमन कर दें 3 बार और फिर हाथों से थोड़ी सी ताली बजाकर प्रार्थना करें कि भगवान हे माँ, आप ये जो प्रसाद है, ये जो भोग है उसको स्वीकार कीजिए। अब हाथ जोड़ के प्रार्थना करेंगे। अपने पूरे परिवार को आरती जरूर दें और ये प्रसाद भी जरूर दें पूजा होने के बाद। इस तरीके से आपको छोटे रूप में ये पूजा करनी है और कुछ दक्षिणा, कुछ प्रसाद जरूर रखिएगा। पूजा में दक्षिणा रखने का विशेष फल होता है, क्योंकि जिससे कि हमारी पूजा में अगर कोई कमी रह जाती है तो वो पूरी मानी जाती है, इसलिए दक्षिणा जरूर रखें। और यहाँ पर हमारे छोटे रूप में पूजा हो गई। I hope कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा, आपको ये जानकारी समझ में आ गई होगी, सारी आपकी जानकारी वो यूज़फुल है आपके लिए। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा जरूर शेयर कीजिएगा। न्यू है मेरे चैनल पर तो सब्सक्राइब कर लीजिए और लाइक करना वीडियो को बिल्कुल भी ना भूलेगा। आप सभी को महालक्ष्मी व्रत की बहुत बहुत शुभकामनाएं, बहुत बहुत बधाई। आप सभी के व्रत बहुत अच्छे रहें। और अगर आपका कोई क्वेश्चन हो तो आप मुझसे कमेंट करके ज़रूर पूछिएगा, मैं जल्दी से जल्दी आंसर करने की कोशिश करूंगी। और आप कहां से मेरा वीडियो देख रहे हैं वो भी ज़रूर बताइएगा। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।